नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, बिहार में चार सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेकर के तारीखों के साथ साथ उम्मीदवारों का भी ऐलान कर दिया गया है। बता दें कि चुनावी तारीखों के ऐलान के बाद से ही सभी राजनीतिक दलों में हलचल तेज हो गई है और आम जनता के बीच भी उपचुनाव को लेकर के चर्चाएं गर्म है। ऐसे में अगर हम बात करें तरारी विधानसभा सीट की, जिस पर बाहुबली पूर्व विधायक सुनील पांडे के बेटे का नाम क्लियर हुआ है। सुनील पांडे के बेटे Vishal Prashant यहां से ताल ठोकेंगे। Vishal Prashant अब तरारी विधानसभा सीट से एनडीए के उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में नजर आएंगे। वहीं बीजेपी ने सुनील पांडे के बेटे को टिकट देकर बड़ा दांव खेल दिया है। इस बीच Vishal Prashant की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर बड़े ही तेजी से वायरल हो रही है, जिसकी चर्चा खूब जोरों शोरों से चल रही है। दरअसल राष्ट्रीय जनता दल की ओर से Vishal Prashant की तस्वीरें जारी की गई है, जिसमें वे सवालों के घेरे में आ गए हैं। आप उस तस्वीर को अपने स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसमें वह शस्त्रों की पूजा करते हुए दिख रहे हैं। वहीं इस तस्वीर को शेयर करते हुए राजद की ओर से लिखा गया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को यह बताना चाहिए कि हिस्ट्री शीटर सब BJP नेता सुनील पांडे के बेटे के पास कार्बाइन कैसे आ गया। नीतीश के निर्देश और सहमति पर रणवीर सेना के समय से अब तक छुपा कर रखा था क्या? इसका तो लाइसेंस भी नहीं मिलता। कुछ दिन पहले बिहार पुलिस खुद ही जब्त किए गए ए के फोर्टी सेवन को गायब कर नीतीश कुमार ने अपने एक नवरत्न को रिहा किया है। बता दें कि इस पोस्ट के जरिए राजद ने कहीं ना कहीं इशारों इशारों में Anant Singh को निशाने पर लिया। वहीं आगे यह भी लिखा कि यही है नीतीश भाजपा का असली कानून का राज, जो सत्ताधारियों का साथ दे उसके सौ खून माफ, वरना शराब की एक खाली बोतल दिखाकर पूरी जिंदगी जेल में साफ। तो इस तरह से राजद के द्वारा किया गया यह पोस्ट बड़े ही तेजी से वायरल हो रहा है। कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। इधर जानकारों की माने तो सुनील पांडे की छवि सियासी रूप से ठीक नहीं है। सुनील पांडे पर बाहुबली होने का ठप्पा है। बीजेपी ने सियासी रणनीति का ख्याल रखते हुए उनके बेटे को टिकट दिया है ताकि कोई सवाल नहीं उठे।
टिकट मिलने के बाद तरारी में काफी जोश का माहौल है। सुनील पांडे के समर्थक पूरी तरह से खुश हैं। वहीं Vishal Prashant लगातार पहले से जनसंपर्क करते रहे हैं। बता दें कि बीजेपी की तरफ से उम्मीदवार जारी करने के कई महीने पहले से ही उपचुनाव लड़ने के लिए सुनील पांडे ने अपने बेटे को क्षेत्र में भेज दिया था, लेकिन जिस तरह से ये तस्वीर सामने आई है उसके बाद से लगातार सवाल खड़े हो गए हैं। अब ऐसे में देखना होगा कि आखिरकार जिस तरह से सवाल RJD की ओर से खड़े किए गए हैं तो उसके बाद आखिर एनडीए की ओर से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर ले। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।